नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है मल्टीप्लिकेशन वीडियो नंबर थ्री में। पहले दो वीडियो में हमने मल्टीप्लिकेशन 2 डिजिट के 3 डिजिट के, जो कि अपने सिंपल मेथड से सीखे। इस वाले वीडियो में आपको मैं ट्रिक सिखाऊंगा कि आपको कोई बोलता है कि 22 मल्टीप्लाई 21 कैसे होता है, तो आप जल्दी से ट्रिक के थ्रू उसको सॉल्व करके आप आंसर दे सकते हैं। तो ये मैं ट्रिक सिखा रहा हूँ आपको इस वीडियो में। तो मैं रिकमेंड करूंगा आप सबसे पहले वीडियो नंबर 1 एंड 2 सीखिए, उससे आपको समझ में आएगा कि लॉजिक क्या है, कैसे मल्टीप्लाई होता है। अभी अपन यहाँ पर ट्रिक स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैं ट्रिक सिखाना स्टार्ट करता हूँ। मैंने आपके लिए टेबल रखी है कि आपको मल्टीप्लिकेशन में कोई दिक्कत हो तो अपन टेबल का रेफरेंस ले सकते हैं। तो मेरे को सबसे पहले 22 इंटू 21 का मल्टीप्लाई करना है। तो मैं अपना लॉन्ग प्रोसेस से करूँगा तो मुझे काफ़ी टाइम लग जाएगा। तो देखिए मैं ट्रिक बताता हूँ आपको क्या करना है। सबसे पहले जो लेफ्ट साइड का फर्स्ट नंबर है उसको ये मल्टीप्लाई वाले के फर्स्ट नंबर के साथ मल्टीप्लाई कर देना है। ये अपना नंबर 1 स्टेप हो गया। तो क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर, और इसको यहाँ पे लिख देना है। जो सेकंड वैल्यू के नंबर है उसको आपको ब्लैंक छोड़ देना है, उसको अपन सॉल्व करेंगे इसके बाद, पहले इसको सॉल्व करेंगे। तो सेकंड पोजीशन क्या रहेगा, आपको ये वाला जो नंबर है सेकंड नंबर का, इसके सेकंड नंबर से मल्टीप्लाई कर देना है। ये आपका सेकंड नंबर का लॉजिक हो गया। तो क्या होगा, टू वन जा टू, ठीक है। अभी आपको क्या करना है, थर्ड वाला ये वाली वैल्यू अभी तक बची हुई है, तो उसके लिए आपको इसको इससे मल्टीप्लाई करना है एंड then इस नंबर को इससे मल्टीप्लाई करना है एंड दोनों नंबरों का जो आएगा ऐड, उसको ऐड कर देना है। तो टू इंटू टू क्या होता है, अपना टेबल में रेफरेंस ले सकते हैं, फोर। तो फोर प्लस टू इंटू वन क्या होता है, टू। तो अपना ये क्या आ गया, सिक्स। क्या आया, six value, two plus four six. तो यहाँ पे अपन सिक्स लिख देंगे। तो जो अपना आंसर आया, जो उत्तर आया वो आया फोर सिक्सटी टू। तो ट्वेंटी टू इंटू ट्वेंटी वन, आप सिंपल मेथड से मल्टीप्लाई करके देख लीजिए, आपका आंसर इसके साथ मैच होगा। अभी एक काम करते हैं, ये तो सिंपल पोजीशन थी। यदि फॉर एग्जाम्पल यहाँ यदि नाइन से बड़ा नंबर आता है तो ये लॉजिक चेंज होगा। तो मतलब ये जो पहले नंबर है वन टू थ्री, इनके लिए प्रॉपर वर्क करेगा। यदि आपका बड़ी वैल्यू है, मेरे को लगता है कि thirty five, forty five into nineteen, for example ये वाला एग्जाम्पल ये आपको चैलेंज में मैं दूंगा अभी और एक्सप्लेन करता हूँ कि नाइन्टी नाइन इंटू नाइन्टी नाइन है तो ये कैसे काम करेगा, अपन देखिए उसको देखते हैं। अभी सेम लॉजिक लगाएंगे, लॉजिक सेम है, लॉजिक में कोई भी डिफरेंस नहीं है। पहले नंबर का वैल्यू इससे मल्टीप्लाई फर्स्ट वैल्यू के साथ होगा, सेकेंड वैल्यू का सेकेंड वैल्यू के साथ होगा, एंड थर्ड वैल्यू अपना ये प्लस दिस वैल्यू टू का नाइन के साथ। एंड जो वैल्यू आएंगी उनको अपन कैसे लिखते हैं यहाँ पे देखिए। अभी सबसे पहले क्या लॉजिक था, फर्स्ट वाला क्या था, टू इंटू थ्री क्या होगा, सिक्स। अभी एक काम करना है, आप हमेशा सिक्स को डायरेक्ट नहीं लिखिए यहाँ पे, जो अपन यहाँ पे फिल करने वाले हैं जो भी आंसर आने वाला, यहाँ पे सिक्स डायरेक्ट नहीं लिखिए, एक रफ में लिख लिख के रख लीजिए सिक्स। सेकेंड नंबर का वैल्यू तो आपको ब्लैंक है जिसको फिल करना है यहाँ पे, एंड थर्ड वैल्यू है वो क्या आएगा, यह वाला अपन देखिए अपना लॉजिक है सेकंड नंबर का, फोर इंटू नाइन क्या होता है, थर्टी सिक्स। आप यहाँ पे देख लीजिए फोर नाइन थर्टी सिक्स। सो अभी देखिए अपने पास वैल्यू अपन बोलते हैं कि एक एक ही रखेंगे, लेकिन अपने पास तो डबल वैल्यू आ गई है, तो आपको डबल नहीं लिखना है, आपको वही सेम लॉजिक जो अपन सीखा, सिक्स यहाँ पे लिख दीजिए एंड थ्री आपका क्या हो गया, कैरी फॉरवर्ड, जो आगे के लिए वैल्यू आएगी, जो यहाँ पे वैल्यू आएगी, ठीक है। तो सेकंड में क्या लॉजिक है आपका, यहाँ बीच की वैल्यू के लिए ये वाला लॉजिक। तो आप क्या करते हैं, फोर मल्टीप्लाई थ्री क्या होगा, four three twelve plus two into nine, ठीक है, टू नाइन एटीन, इनको ऐड कर दीजिए, क्या आ गया आपका thirty. Eight plus two ten, zero one carry forward, one plus one plus one तो थ्री, थर्टी। बट अपने पास क्या है, एक कैरी फॉरवर्ड की वैल्यू थ्री भी है, तो ये क्या हो जाएगा थर्टी थ्री। थर्टी थ्री अगेन अपने पास एक ही वैल्यू रखना है यहाँ पे, तो थर्टी थ्री की जगह अपन यहाँ पे क्या लिखेंगे, सिर्फ थ्री, एंड अगेन जो कैरी फॉरवर्ड हुआ है उसको इसके साथ ऐड कर देंगे, ठीक है, सिंपल है ना। इसके कारण मैंने डायरेक्ट यहाँ पे नहीं लिखा था, इसको बचा के रखा था कि कोई कैरी फॉरवर्ड आएगा तो अपन उसको ऐड कर लेंगे। तो सिक्स प्लस थ्री क्या हो जाएगा, नाइन। सिंपल है ना, नाइन थर्टी सिक्स आंसर। अब विद इन वन मिनट आपको फास्ट आपको प्रैक्टिस हो जाएगी, तो आप फटाफट ऐड ही करना है तो आप कर सकते हैं। एक काम करते हैं, इसको मैं फिर से रिवीजन कर देता हूँ। तो सेम लॉजिक लगाना है आपको, क्योंकि ये थोड़ा सा टफ है कि आपको याद रखना है। तो क्या है, वन, इससे इसको मल्टीप्लाई करना है, इससे इस वाले को मल्टीप्लाई करना है, एंड ये प्लस फर्स्ट वाले को इस वाले से मल्टीप्लाई करना है। तो स्टार्ट करते हैं, सेम ये वाला फर्स्ट, टू थ्री जा सिक्स, डायरेक्ट नहीं लिखेंगे, ऊपर लिख देंगे। यहाँ पे सेकंड वैल्यू अपने को मालूम है कि ब्लैंक रखनी है। थर्ड वैल्यू, थर्ड वैल्यू का क्या है, ये वाला थर्ड वैल्यू के लिए, ये वाली वैल्यू के थर्ड वैल्यू के लिए ये लॉजिक है। तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, यहाँ पे थ्री आपका कैरी फॉरवर्ड हुआ।
क्योंकि अपन एक ही वैल्यू लिखते हैं हमेशा इस लॉजिक में। अभी सेकंड वाला क्या है अपना, इसके लिए जो बीच की वैल्यू के लिए लॉजिक ये ऊपर लिखा ये है, तो क्या हो जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व प्लस टू नाइन जा एटीन, इन दोनों को जोड़ देंगे, ऐड कर देंगे, तो क्या आएगा अपना addition, eight plus two ten zero, यहाँ पे वन कैरी फॉरवर्ड हुआ तो one plus one plus one, तो क्या हो गया थ्री, थर्टी, लेकिन अपना एक कैरी फॉरवर्ड भी आके आया थ्री, तो यहाँ पे हो जाएगा थर्टी थ्री। तो थर्टी थ्री की यहाँ पे क्या वैल्यू आ गई आपकी थर्टी थ्री, लेकिन अभी फिर से एक बचा हुआ है थ्री जो कि कैरी फॉरवर्ड होगा, तो इस कैरी फॉरवर्ड को जो पहले नंबर वैल्यू आई थी सिक्स उसके साथ ऐड कर देंगे, तो सिक्स प्लस थ्री क्या हो जाएगा नाइन हो जाएगा। तो अपना जो आंसर आया वो क्या आया नाइन थ्री सिक्स। आप जो पुरानी मेथड है जिससे कि आप लॉन्ग में पूरा मल्टीप्लाई करते हैं इस नंबर को पूरे के साथ, फिर सेकंड नंबर को पूरे वैल्यू के साथ, उससे आप एक बार डबल चेक कर लीजिए, आपको नाइन थर्टी सिक्स ही आंसर आएगा। ठीक है, एकदम सिंपल था ना, एकदम शॉर्ट मेथड है। इसके बाद हम नेक्स्ट वीडियो में थ्री डिजिट वाले करेंगे जो कि एकदम सिंपल है, वो भी आप एक मिनट के अंदर कर सकते हैं, कितने से बड़ी बड़ी वैल्यू हो। तो आपके लिए मैं एक चैलेंज दे रहा हूँ इस वीडियो में, आपको 99 नाइन इंटू नाइन्टी सेम मेथड से करके नीचे आपको कमेंट में डालना है कि आपका आंसर क्या आया। इसको मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका आंसर दूंगा एंड अपन लोग डिस्कस करेंगे यदि आपके कमेंट आए कि आपको कहाँ समझ में नहीं आया है। ठीक है, तो आप नीचे आपको रिकमेंड करता हूँ, देखिए सब्सक्राइब बटन है, ऊपर बेल है, आप उनको क्लिक करिए जिससे आपको कंटिन्यू सारे वीडियो जो इस तरह के ट्रिक हैं वो आपको कंटिन्यू मिलते रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, बाय।